Hello everyone, welcome to lecture number 26 of CCNP course module. दोस्तों लास्ट लेक्चर के अंदर हमने EIGRP के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स देखे थे। इस लेक्चर के अंदर हम EIGRP के हेलो एंड होल्ड टाइमर को चेंज करेंगे, ऑथेंटिकेशन के बारे में बात करेंगे और कैसे EIGRP के मैक्सिमम हॉप काउंट्स को बदला जा सकता है उसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों हमने अपने channel A2IT Online के ऊपर CCNA, CCNP और इसके अलावा HTML, CSS, JavaScript, Bootstrap, इसके अलावा बहुत सारे technical course free of cost आपके लिए अपडेट कर दिए गए हैं। अगर आपको कोई भी नया कोर्स चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, प्लीज हमारे चैनल को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। कोई और कोर्स आपको चाहिए आप हमें comment box के अंदर बताएं। हम आपके लिए बहुत सारी मेहनत कर रहे हैं। हम चाहते हैं कि हम अपने चैनल को एक free learning university की तरह सभी तक पहुंचाएं। तो अगर अभी आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब our channel और बेल आइकन को जरूर दबाएं। चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। मैं GNS3 के डिजाइन की तरफ आपको लेके चलता हूं जो लास्ट लेक्चर के अंदर हमने बनाया है। इस वीडियो को लाइक करें, लेटेस्ट टेक्निकल वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल A2IT Online को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो ये है हमारा डिजाइन। इस डिजाइन के ऊपर हमने लास्ट लेक्चर के अंदर पैसिव इंटरफेस के ऊपर भी काम किया है, मैट्रिक वेट्स कैसे चेंज होती हैं उसके ऊपर भी काम किया है। बहुत सारे प्रैक्टिकल हम ऑलरेडी कर चुके हैं। इस लेक्चर के अंदर मैं स्टार्ट करता हूं हेलो और होल्ड टाइमर के बारे में। तो सबसे पहले मैं यहां R2 के ऊपर जाके आपको कुछ बताना चाहता हूं कि जब हम show IP EIGRP neighbour करते हैं तो आपको यहां पे नेबर की इंफॉर्मेशन के साथ एक होल्ड टाइमर दिखता है, ठीक है। अगर आप शो IP EIGRP interfaces करते हैं, आप इंटरफेस के ऊपर देखेंगे तो सारे इंटरफेस की इंफॉर्मेशन मिलती है आपको। और अगर आप शो IP EIGRP, आप यहाँ पे कमांड्स और देखना चाहते हैं, topologies, neighbour, interface, accounting, topology करते हैं तो यहाँ पे आपको सारे जितने भी मेरे नेटवर्क के अंदर सक्सेसर, फिजिबल सक्सेसर हैं वो सारे दिखते हैं। इसके पहले हमने दो तीन वीडियोस पहले हमने एक टॉपिक करवाया था आपको जिसमें डीबग आईपी पैकेट बताया था। उसमें मैंने आपको बताया था कि hold timer show IP EIGRP neighbour के अंदर आपको देखने को मिलता है, और हेलो टाइमर अगर आपने चेक करना है तो आप क्या कर सकते हो, डीबग आईपी पैकेट कर सकते हो, आपको पांच सेकंड के अंदर अपडेशंस आएंगी।
जैसे दस जीरो जीरो वन की अपडेट आई है 3358 सेकंड पे, उसके बाद जो अपडेट आई है यहाँ पे वो 34 3 के ऊपर आई है, मतलब 59 60 1 2 3, मतलब 5 सेकंड के अंदर ये अपना हेलो भेजता है। और अगर आप इस हेलो को और होल्ड को चेंज करना चाहते हो, कैसे कर सकते हैं, मतलब आप फास्ट करना चाहते हो या स्लो करना चाहते हो, तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, जिस इंटरफेस पे आप काम कम या ज्यादा करना चाहते हो उस इंटरफेस को लिख लीजिए और वहां पे जाके एक कमांड लगाइए जी IP hello interval question mark. आपने कौन सा ये GRPS number use किया है वो लिखना है आपने, और कितनी हेलो टाइम देना है आपने। तो 5 पहले ही होता है, मैं इसको 2 सेकंड कर देता हूं। 2 सेकंड करने के बाद मैं एंटर करूंगा यहां पे। अगर आप होल्ड टाइमर चेंज करना चाहते हैं तो कमांड होगी IP hold time EIGRP 1, कितना देना चाहते हैं जी 6, क्योंकि बाय डिफॉल्ट 5 और 15 होता है तो मैं 2 और 6 दे देता हूं। Do show history में आपको ये कमांड दिखाई दे जाएगी। और ये लास्ट लेक्चर के अंदर हमने मैट्रिक वेट्स चेंज किए थे तो उसकी कमांड दिखाई दे रही है। अब मैं आपको डीबगिंग करके दिखाता हूं, डीबग आईपी पैकेट। आप देखोगे सिर्फ जो दस जीरो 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 वाला लिंक है, 1 वाला, वो जो अपडेट सेंड करेगा 23 के बाद 25 पे, 25 के बाद 27 पे, 27 के बाद 29 पे, दो दो सेकंड के इंटरवल में कर रहा है। लेकिन बाकी की जो अपडेशंस हो रही हैं वो 5 सेकंड में हो रही हैं। तो आप अपने हेलो और होल्ड को अपने तरीके से मैनेज कर सकते हैं। अगर आपने दोबारा टाइम सेम देना है उसको तो आप क्या कर सकते हैं, आईपी Hello interval को दोबारा 5 कर दीजिए और आईपी hold time को दोबारा से 15 कर दीजिए, आपकी अपडेशंस दोबारा पहुंच जाएंगी वहां पे। जैसा दूसरे राउटर पे काम चल रहा है वैसा ही इसके ऊपर काम चल रहा है। और शो आईपी प्रोटोकॉल में लास्ट लेक्चर के अंदर हमने कुछ डिस्कस किया था, उसके अंदर मैंने आपको मैट्रिक वेट के बारे में बताया था कि अगर हम चेंज कर देंगे तो अपडेशंस बंद हो जाएंगे। इसके अलावा नीचे इसके Maximum Hop Count की टैब है, आ, इसके अंदर मैं बताना चाहता हूं EIGRP RIP से बहुत ज्यादा बेटर है क्योंकि ये 255 राउटर तक काम कर सकता है, लेकिन बाय डिफॉल्ट 100 ही शो करता है ये। तो इसको अगर आप मैक्सिमम लेवल पे लेके जाना चाहते हो तो आप लेके जाओ राउटर EIGRP 1, यहां पे आएगा आपका मैट्रिक क्वेश्चन मार्क। देखो पहले हमने मैट्रिक वेट चेंज किया था, ठीक है, अब हम मैट्रिक के अंदर Maximum Hop change कर रहे हैं। क्वेश्चन मार्क लगाया मैंने, 100 बाय डिफॉल्ट होता है, लेकिन अगर आप इसको 255 भी करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। मतलब शो आईपी प्रोटोकॉल में चेक कीजिए, यहां पे Maximum hop count 255 आ रहा है। इसका मीनिंग है अब लगातार 255 राउटर तक EIGRP की अपडेट जा सकती हैं, तो ये भी आप चेंज कर सकते हैं। अब बात करते हैं अपने इंपॉर्टेंट टॉपिक ऑथेंटिकेशन के बारे में कि अगर आप किसी भी नेबर के बीच में, जैसे मान लो आप R2 और R3 के बीच में 10.0.0 वाले नेटवर्क में ऑथेंटिकेशन लगाना चाहते हो तो कैसे लगाएंगे। EIGRP में भी MD5 authentication लग जाती है, जो रिप के अंदर भी हमने लगाई थी। इसका थोड़ा तरीका अलग है लगाने का, तो इसको कैसे लगाएंगे, की चेन के साथ। की चेन मैंने यहां पे दे दी जी CCNP, और मुझे यहां पे एक की आइडेंटिफायर देना पड़ेगा की वन। इसके साथ मैं की स्ट्रिंग लगा देता हूं 1 2 3। की चेन बनाना सेम है, लेकिन अब किस इंटरफेस पे लगानी है, F A zero by zero, उसके बाद I P E I G R P, ठीक है, sorry IP authentication question mark. आप मोड कौन सा देना चाहते हो यहां पे, आईपी ऑथेंटिकेशन मोड, उसके बाद लगता है जी EIGRP 1, मैंने दे दिया MD5। आप मैसेज डाइजेस्ट लगाना चाहते हो, आईपी ऑथेंटिकेशन, उसके बाद में आ गया आपका की चेन EIGRP 1 में लगाना चाहते हो आप CCNP, do show history. देखिए एक साइड पे मैंने ऑथेंटिकेशन लगा दी है, दूसरी साइड पे नहीं लगाई, तो 15 सेकंड के अंदर ये वाला लिंक आपका डाउन हो जाएगा। 10.0.0.2 से कोई अपडेट नहीं आएगी क्योंकि इनवैलिड ऑथेंटिकेशन है। अगर आप ये पैकेट ऑथेंटिकली इधर भेजना चाहते हो तो R3 के ऊपर आपको लॉगिन करना पड़ेगा। R3 के ऊपर जाके की चेन सेम यहां पे CCNP बनानी पड़ेगी। उसके बाद की आइडेंटिफायर, वैसे की आइडेंटिफायर आप 0 से लेके 2 करोड़ तक लेके जा सकते हो, लेकिन मैंने की 1 दे दिया, की स्ट्रिंग 123 कर दिया। अब same as interface F A zero by zero के ऊपर जाके IP authentication mode EIGRP 1 दे दिया मैंने MD5, IP authentication key chain EIGRP 1 CCNP दे दिया। अब देखना थोड़ी देर में यहां पे एक नेबरशिप अप होगी, यहां पे एक एडजेसेंसी अप होगी, और ये देखिए ड्यूल नेबरशिप में ये मैसेज आ चुका है। अब अगर आप चेक करना चाहते हैं डीबग आईपी पैकेट तो उसमें अपडेशंस आ जाएंगे। वैसे डीबग आईपी EIGRP इवेंट्स भी होता है, Debug IP EIGRP summary, इसके अंदर समरी आ रहा है। इवेंट वाला दूसरे प्रैक्टिकल के अंदर आएगा, वो मैं बताऊंगा आपको। वो EIGRP की कमांड इस राउटर के ऊपर स्पेसिफिकली नहीं चल रही है, तो आप डीबग आईपी EIGRP भी लगा सकते हो। EIGRP की अपडेशंस भी इसी के अंदर शो होंगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सारी अपडेशन सही तरीके से आ रही हैं, ब्रॉडकास्ट मल्टीकास्ट शो हो रहा है वो, और सारी की सारी अपडेशंस ब्रॉडकास्ट आ रहा है, लेकिन ये मल्टीकास्ट के ऊपर काम करता है 224.0.0.10 के ऊपर। ये हमने EIGRP की फर्स्ट वीडियो के अंदर आपको बताया है। तो दोस्तों ये था हमारा EIGRP का ऑथेंटिकेशन, Maximum hop count और कैसे हेलो और होल्ड टाइमर को बदला जा सकता है। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम और भी EIGRP की अपडेट्स के बारे में बात करेंगे। जल्दी से जल्दी हमारी इस वीडियो के अंदर आप कमेंट कीजिए कि आप आगे कौन सा टॉपिक करना चाहते हैं। Thank you so much. इस वीडियो को लाइक करें, लेटेस्ट टेक्निकल वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल A2IT Online को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें।